एक राजा दश्रत के पिता का क्या नाम था? A. हरीश चंद्र B. अज C. सहस्त्र बाहू D. बली सही उत्तर B. अज तो लक्ष्मन की पत्नी का नाम क्या था? A. उर्वशी B. उर्मिला C. उमेश्वरी D. मांडवी सही उत्तर B. उर्मिला तीन लव और कुष्की परवरिश के स्रिशी के आश्रम में हुई थी? A. संदीपनी B. सुक्रचार्य C. वालमी की D. विश्वामित्र सही उत्तर C. वालमी की 4. रामायन महाकाव्य की रचना किसने की? A. वैदव्यास रिशी B. रिशी विश्वमित्र C. रिशी वालमी की? D. ब्रिहस्पती रिशी सही उत्तर C. रिशी वालमी की? 5. राजा दश्रत की कौन सी रानी उनके साथ युद्ध में भाग लिया करती थी? A. कौशलया B. मन्दोडरी C. केकई D. सुमित्रा सही उत्तर C. केकई 6. श्रीराम और सीता के कितने पुत्र थे? A. एक B. दो C. तीन D. चान सही उत्तर B. डो 7. लक्ष्मन जी जब युद्ध में मूर्चित हुए थे तो हनुमान जी कौन सा परवत उठा लाए थे? अग गोवर्धन B. हिंगिरी C. तरागीरी D. द्रोनगिरी सही उत्तर D. द्रोनगिरी 8. गुर्मिला और लक्ष्मन के पुत्र का क्या नाम था? A. अंदद और धर्म के तू B. लव और कुश C. भरत और शत्रुगन D. अर्जुन और सहदे सही उत्तर A. अंगद और धर्म के तू 9. रावन के सिनाप्ती का नाम क्या था? A. अगनी बाहू 10. पुर्मिला के माता पिता का नाम क्या था? A. भरत और मंडवी B. दृत्रिष्ट्रा और गानधारी C. ब्रहस्पती और सुकन्या D. जनक और सुन्यना 11. प्रभु श्री राम के आग्या से माता सीता को वन में कौन छोड़ने गया था? A. भरत B. शत्रुग्ण C. लक्ष्मन D. हनुमान 12. वानराज सुग्रीव की पत्नी का क्या नाम था? A. मीरा B. समायरा C. रूमा D. अहल्या सहीर उत्तर C. रूमा 13. ताड का राक्षसी होने से पूर्व क्या थी? A. दान्वी B. देवी C. यक्षणी D. गंधर्वी सही उत्तर C. यक्षणी 14. मंदोद्री किसकी पत्नी थी? A. कुम्भकर्म B. विभीशन C. लंकापती रावन D. मेघनाथ सहीर उत्तर C. लंकापती रावन 15. मंदोद्री के प्रथम कुत्र का नाम क्या था? A. सहस्त्र बाहू B. अक्षय कुमार C. मेघनाथ D. नरान्तत 16. बाली वद के पश्चाच श्री राम ने सुग्रीव को कहां का राजा बनाया? A. सरिलापुरी B. कांधर C. कृषकिंधा D. पंच्वटी सही उत्तर C. कृषकिंधा 17. श्री राम और लक्षमन किस रिशी के साथ जनपुरी गए थे? A. रिशी वालमी की B. रिशी विश्वमित्र C. वेदव्यास रिशी D. देव रिशी ब्रिहस्पती 18. भरत के पत्नी का नाम क्या था? A. श्रूती कीर्ती B. मांडवी C. तारा D. कविता सही उत्तर B. मांडवी 19. रानी केके के पिता का नाम क्या था? A. अश्वपती B. राजा गंददे C. इंद्रासन D. राजा सुबाहू 20. श्री नाम ने जिस म्रिगरूपी राक्षस का वद किया, उसका नाम क्या था? A. ताड़का B. मारिच C. स्वाना सुल D. नरका सुल 21. वालमी की रामायन में कुल कितने श्लोक है A. इक्कीस हजार B. बाईस हजार C. तेईस हजार D. चौबीस हजार 25. रामायन महाकाव्य की रचना रिशी वालमीही ने मूल रूप से किस भाशा में की थी? A. संस्कृत B. देवनागरी C. अवधी D. तमिल 23. देवी अहल्या जिसको उनके परी गौतम रिशी ने शीला बनने का शाब दिया था, उनका उधार किस ने गिया? A. लक्षमन B. भरत C. श्री राम D. शत्रुगन 24. इनमे से कौन से रिशी थे, जिनका जन्म एक शत्रिय कुल में हुआ था, किन्टो उन्होंने अपने तपोबल से खुद को ब्रह्महरिशी बना लिया था? A. विश्वामित्र B. गौतम C. वालमिकी D. वशिस्ट सही उत्तर A. विश्वामित्र 25. रामायन में हनुमान जी को उनकी खुई हुई शक्तियों का किसने स्मरन कराया था? A. विभीशन B. लक्षमन C. जामवन्द D. श्रीराम सही उत्तर C. जामवन्द 26. कुबेर के पास मौजूद किस विमान को रावन ने युद्ध करके छिन लिया था? अग रोमानिया B. उश्पक C. गरुण D. एरावत सही उत्तर B. उश्पक 27. जब रावन माता सीता का हरन करके ले जा रहा था, तब किस पक्षी ने उसे रोकने की कोशिश की थी? A. गरुण B. जटायू C. बाज D. हस 28. माता सीता की खोज में गए हनुमान का रास्ता, समुद्र में रहने वाली नागमाता ने रोका था, जिसके मोह में घुसकर हनुमान जी बाहर आ गए थे. उसका नाम क्या था? B. ट्रिज्टा C. कुम्भकन D. रावन 30. रामायन में भगवान शंकर किस अवदार में मौजूर थे? A. श्री राम B. लक्ष्मन C. हनुमान D. अंगद सही उत्तर C. हनुमान C. किसमान D. प्री राम D. अंगद D. राम D. लगवषित A. अंगद D. य worldview C. य पाम